Lakshmi ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे Kaju Katli हलवाई के जैसी। बहुत ही आसान है, कुछ खास ट्रिक के साथ। आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट मिठाई बनी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Kaju Katli बनाने के लिए काजू को ले लेंगे और एक कप या कटोरी से मेजरमेंट कर लें, उससे बनाने में सही रहेगा। तो यहाँ पे हम दो कप काजू लिए हैं और इसको पीस लेंगे। मिक्सी को लगातार नहीं चलाएँगे, थोड़ा थोड़ा बीच बीच में रोक कर चलाते हुए पीस लेंगे। और आप ये देख रहे हैं बहुत ही बारीक नहीं है, हल्का सा दरदरा है। तो गैस पे हम पैन चढ़ा देंगे और उसमें डालेंगे एक कप पानी और एक कप चीनी और इसको चलाते रहेंगे बीच बीच में। तो ध्यान रहे इसको हमें पिघलाना है, चाशनी नहीं बनाना है। और आप देख रहे हैं चीनी पिघलने लगा है। तो आपको हम दिखा रहे हैं, देखिए तार नहीं है, बस चीनी पिघला है। अब इसमें हम पिसा हुआ काजू डाल देंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे, चलाना नहीं छोड़ेंगे, नहीं इसमें गुठलियाँ बन जाएगी। तो यह इसको ध्यान रखें और इसको चलाते रहें। गैस का फ्लेम लो है तो इसको इस प्रकार चलाते रहें। और आप देख सकते हैं ये गुठलियाँ पिघलने लगी हैं और इसमें लम्स भी नहीं है, लेकिन हम इसको चलाना नहीं छोड़ेंगे। चलाते हुए इसको करीब पंद्रह मिनट तक इसी तरह से पकाएँगे। अब आप देखेंगे कि धीरे धीरे कढ़ाई छोड़ने लगा है। तो करीब तीन से चार मिनट और इसको हमें पकाना है। यही कुछ खास ट्रिक है जिससे आप हलवाई जैसी मिठाई घर में बना लेंगे। तो अब एक थाली लेंगे और उसको घी से चिकना कर लेंगे और अब जो है काजू का पेस्ट हम थाली में डाल देंगे। तो इसको थाली में डाल के हम चलाते रहेंगे और ठंडा करेंगे। जब इसे ये ठंडा होगा तो आप देखेंगे कि थोड़ा सा ये जमने लगता है। तो इस तरीके से जला चलाते हुए ठंडा कर लें। और आप कढ़ाई में भूनते समय हम घी नहीं डाले हैं, लेकिन इस समय हम अभी दो चम्मच घी डाले हैं और इससे बहुत अच्छा बाज़ार जैसी शाइनिंग आएंगी मिठाई में। तो ध्यान रहे कि भूनते वक्त आपका घी नहीं डालें। तो टोटल तीन चम्मच घी का यूज हम किए हैं। तो परफेक्ट मेजरमेंट के साथ आप बाज़ार जैसी Kaju Katli घर में बना लेंगे। तो अब यहाँ पे हम एक पेपर लिए हैं और इसको घी से चिकना कर लेंगे। आप चाहें तो प्लास्टिक ले लें या बटर पेपर ले लें। और आप देख रहे हैं ये जमने लगा है तो और ठंडा भी हो गया है। तो इसे हल्के हाथों से हम इस तरह से फैलाएंगे और सेट करेंगे। तो इस तरह से चारों तरफ से, और एक दूसरे कागज़ पे भी हम घी लगा चुके हैं और इसे को ढक देंगे और ढक के बेलन से हम बेलेंगे। हल्के हाथों से बेलना है। बाज़ार जैसी आप देख सकते हैं। तो ये मोटा या पतला आपको जितना रखने हैं आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। एक घंटे के लिए ठंडा करेंगे और उसके बाद इस पर सिल्वर वर्क लगाएंगे बाज़ार जैसी मिठाई के लिए। तो आप वैसे भी इसको सर्व कर सकते हैं। अगर बाज़ार जैसी बनाना चाहते हैं तो आप इस पर सिल्वर का वर्क लगाएं और इसे किनारों से काट लेंगे। इसको हम Kaju Katli वाला शेप देंगे, जैसे हम काट लेंगे।
बाज़ार के जैसे शेप देने के लिए। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर बिल्कुल बाज़ार जैसी परफेक्ट मिठाई है। आपको हम पास से दिखाते हैं। और देखिए, और इसी तरह से सारे हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो अगर आपको हमारी ये मिठाई की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आपको दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएँ। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ।